Brought to you by KuKu FM. Download the app now.
नमस्कार, मेरा नाम है Nikhil और आप देख रहे हैं तारीख, जिसमें हम सुनाते हैं उस तारीख से जुड़ी भारत की ऐतिहासिक कहानियाँ। आज 17 दिसंबर है और आज की तारीख का संबंध है मुगल सिख वॉर से। सत्रहवीं सदी के उत्तरार्ध की बात है। राजौरी, जो कि कश्मीर में पड़ता है आज, उसमें एक राजपूत परिवार में एक लड़के का जन्म हुआ। नाम पड़ा Lachman Dev. बचपन से ही तीर कमान का शौक, घुड़सवारी और शिकार में महारत हासिल थी। लड़कपन में घटी एक घटना ने लक्ष्मण के मन में लेकिन एक गहरा प्रभाव डाल दिया। हुआ यूँ कि एक दिन लक्ष्मण जंगल में शिकार के लिए गया। वहाँ उसने एक हिरन को निशाने पर लिया और तीर छोड़ दिया। तीर ने अपना काम किया और हिरन वहीं ढेर हो गया। लक्ष्मण उसके पास गया तो पता चला कि वो एक हिरनी थी जो कि गर्भवती थी। पेट फाड़ के देखा तो वहाँ दो बच्चे थे। दोनों ने लक्ष्मण की आँखों के सामने दम तोड़ दिया। इस घटना के बाद लक्ष्मण का मन दुनिया से उचट गया। घर बार छोड़ के वो साधु संन्यासी के भेष में दर दर भटकने लगा। उसने अपना नाम बदलकर Madho Das रख लिया। घूमते घूमते Madho Das नासिक के पास पंचवटी पहुँचा और वहाँ बाबा औघड़नाथ का शिष्य बन गया। 21 साल की उम्र में उसने नांदेड़ में अपना आश्रम बनाया और वहीं रहने लगा। आगे चलकर इलाके में उसकी खूब ख्याति फैल गई। फिर आया सितंबर 1708, तब नांदेड़ के आश्रम में Guru Govind Singh पधारे। औघड़ जोगी Madho Das ने गुस्से में कहा, कौन हो तुम और मेरे आश्रम में आने की हिम्मत कैसे हुई? गुरु साहब ने जवाब दिया, सुना है तुम सर्व शक्तियों के मालिक हो, इतना तो तुम्हें पता ही होना चाहिए कि मैं क्यों आया हूँ। उसी दिन से Madho Das ने चोगा छोड़कर khalsa पंथ अपना लिया और वो Guru Govind Singh का शिष्य बन गया और गुरु ने नया नाम दिया गुरबख्श सिंह। Guru Govind Singh तब मुगलों के निशाने पर थे। गुरु तेग बहादुर की हत्या के बाद सिखों और मुगलों के बीच 25 साल से जंग चल रही थी, जिसके चलते Guru Govind Singh को आनंदपुर साहिब छोड़कर दक्षिण की ओर जाना पड़ा था। Guru Govind Singh ने गुरबख्श को Punjab की ओर रवाना किया। उन्होंने कहा कि वो Punjab में मुगलों के खिलाफ सिखों का नेतृत्व करें। सिख इतिहासकारों के हिसाब से Guru Govind Singh ने तब गुरबख्श को एक दो धारी तलवार, तीन तीर और पाँच साथी दिए साथ में। गुरु की आज्ञा मानते हुए गुरबख्श ने Punjab की ओर कूच भी किया, लेकिन उनके पीछे Guru Govind Singh की हत्या कर दी गई। इसके बाद सिख साम्राज्य की बागडोर गुरबख्श ने संभाल ली। अपनी बहादुरी के चलते वो बंदा सिंह बहादुर के नाम से मशहूर हुए। 1708 में औरंगज़ेब की मौत के बाद मुगल बागडोर आई बहादुर शाह के पास। उसके भाई काम बख्श ने दक्कन में विद्रोह कर दिया, जिस कारण बहादुर शाह को दक्कन के कैंपेन पर खुद निकलना पड़ा। मौके का फायदा उठाते हुए बंदा बहादुर सतलज के किनारे पहुँचे और वहाँ के किसानों को अपनी सेना में जोड़ना शुरू किया। औरंगज़ेब की मौत के बाद सरहिंद में जमींदारों की ताकत बढ़ चुकी थी और वो मनमाने ढंग से लोगों से टैक्स वसूल कर रहे थे। सामंतों का उत्पीड़न आम बात थी, लेकिन दिल्ली की ताकत कमजोर हुई तो उन्होंने और फायदा उठाना शुरू कर दिया। सरहिंद में ये सारे किसान एक काबिल लीडर की तलाश में थे। बंदा बहादुर के कॉल पर उन्होंने उनकी सेना में भर्ती होना शुरू कर लिया। उन्हें घोड़ों और पैसों की मदद दी। मुगल मनसबदार ऐश फरमा रहे थे इस, इस समय।
कई सालों से सैनिकों को वेतन नहीं मिला था। ऐसे सैनिकों ने भी बंदा बहादुर की फौज में जाना बेहतर समझा। दस हजार की फौज हुई तो बंदा बहादुर ने सबसे पहले सोनीपत और कैथल में मुगलों का खजाना लूटा। इसके बाद 1709 में बंदा बहादुर ने सरहिंद के कस्बे को निशाना बनाया, सामना नाम के। यहाँ के गवर्नर वजीर खान ने Guru Govind Singh के बेटों की हत्या की थी। हमले का मकसद गुरु का बदला लेना भी था। सामना के बाद बारी आई सरहिंद की। बंदा बहादुर ने मई 1710 में सरहिंद पर हमला बोला और वहां लोहगढ़ के किले पर कब्जा भी किया। इतना ही नहीं, लोहगढ़ को राजधानी घोषित करते हुए बंदा बहादुर ने Guru Govind Singh के नाम वाले सिक्के भी जारी किए। इसके कुछ समय बाद बंदा बहादुर ने उत्तर में राहोन, बटाला, पठानकोट और पूर्व में सहारनपुर, जलालाबाद और मुजफ्फरनगर पर कब्जा किया। अगस्त 1710 तक लाहौर से पूर्व में Punjab में सिखों का शासन हो चुका था और इससे दिल्ली सल्तनत और लाहौर के बीच कम्युनिकेशन में बाधा पड़ने लगी। बहादुर शाह दक्कन के कैंपेन से लौटा तो उसने अब सिख साम्राज्य पर नकेल खींचने कसने की ठानी। 29 अगस्त 1710 की घटना है। उस रोज मुगल सेना में एक अजीब सा फरमान जारी हुआ। बादशाह बहादुर शाह ने आदेश दिया कि मुगल सेना में जितने भी हिंदू हैं उन्हें अपनी दाढ़ी कटवानी होगी। कारण यह दिया गया कि मुगल सिखों पर हमला करने जा रहे थे और वो नहीं चाहते थे कि कोई भी सिख गलती से भी सेना में शामिल हो जाए। मुगल सेना ने मुनीम खां की अगुवाई में सरहिंद पर आक्रमण किया। मुगल सेना के सामने बंदा बहादुर की फौज कुछ कमजोर थी। लोहगढ़ के किले में जबरदस्त लड़ाई हुई, लेकिन साठ हजार की मुगल सेना ने लोहगढ़ के किले का घेराव कर लिया। तब गुलाब सिंह ने बंदा की जगह ले ली और बंदा भेष बदलकर किले से बाहर निकल लिए। उन्होंने चंबा के जंगलों का रुख किया। बंदा के इस तरह हाथ से निकल जाने से बहादुर शाह बहुत नाराज हुआ। 10 दिसंबर 1710 को उसने फरमान जारी किया कि जहां कोई सिख दिखे उसे मार डाला जाए। बंदा सिंह बहादुर में जंगलों से ही सिखों को हुक्मनामे भेजे ताकि वो दोबारा अपनी ताकत इकट्ठा कर उनसे मिलें। दो साल तक बंदा छुपते छुपाते रहे। उनके कॉल पर 1712 में कीरतपुर साहिब में सिखों ने राजा अजमेर चंद को हराया। अजमेर चंद ने ही पहाड़ी राजाओं को Guru Govind Singh के खिलाफ भड़काया था। 1712 में बहादुर शाह की भी मौत हो गई, जिसके बाद उसके बेटों में सत्ता की लड़ाई शुरू हुई। बंदा सिंह बहादुर ने जंगलों से ही सिखों को हुक्मनामे भेजे ताकि वो दोबारा अपनी ताकत इकट्ठा कर उनसे आकर मिले। दो साल तक बंदा छुपते छुपाते रहे। उनके कॉल पर 1712 में कीरतपुर साहिब में सिखों ने राजा अजमेर चंद को हराया। अजमेर चंद ने ही पहाड़ी राजाओं को Guru Govind Singh के खिलाफ भड़काया था। 1712 में बहादुर शाह की भी मौत हो गई यहाँ दिल्ली में, जिसके बाद उसके बेटों में सत्ता को लेकर ठन गई। मुगलों में पड़ी फूट का फायदा उठाते हुए बंदा सिंह बहादुर ने लोहगढ़ पर दोबारा कब्जा जमाया। बहादुर शाह की मौत के बाद मुगलों की कमान फर्रुख सियर ने अपने हाथ में ले ली थी। उसने सबसे पहले समद खां को लाहौर का गवर्नर बनाया और उसके बेटे जकरिया खां को जम्मू का फौजदार नियुक्त किया। फिर इन दोनों को बंदा बहादुर के खिलाफ अभियान शुरू करने को कह दिया।
तीन साल के इस अभियान में समद खान ने बंदा बहादुर को Gurdaspur शहर से चार मील दूर Gurdas Nangal तक ढकेल दिया। वहाँ किले की सुरक्षा में बंदा और उनके साथी किसी तरह बचे रहे। समद खान ने यूजुअल टैक्टिक्स का सहारा लेते हुए Gurdas Nangal के किले के सारे रास्ते बंद कर दिए। न खाना अंदर जा सकता था, न पानी। बंदा पहले भी लौगढ़ के किले से भाग निकले थे, इसलिए हमले की बजाय समद खान ने इंतजार की नीति अपनाई। खाने के लाले पड़े तो बंदा और उनके साथी घास पत्तियों पर गुजारा करते रहे। उससे भी काम नहीं बना, वो भी ख़त्म हुआ तो घोड़ों और गधों का मांस खाना पड़ा। आठ महीने किसी तरह गुजारे, लेकिन दिसंबर आते आते दिखने लग गया था कि बाहर निकलने के सिवाय कोई चारा नहीं है। किले के दरवाजे खुले तो मुगल सेना टूट पड़ी। आज ही के दिन यानी 17 दिसंबर 1715 को 300 सिखों को कत्ल कर लगभग 700 सिखों को बंदा बहादुर सहित गिरफ्तार कर लिया गया था। फर्रुख ने आदेश दिया था कि बंदा उसे जिंदा चाहिए। मारे गए सिखों के सिर भाले में टांग कर पहले लाहौर के बाजार में परेड करवाई गई और फिर उन्हें दिल्ली ले जाया गया। औरंगज़ेब के ज़माने से ही दुश्मनों की नुमाइश का रिवाज था। बंदा और उनके साथियों को देखने के लिए दिल्ली में भीड़ उमड़ी। समद खां का बेटा जकरिया खां इनकी अगुवाई कर रहा था। मखौल उड़ाने के लिए बंदा को शाही पोशाक पहनाई गई और हाथी के ऊपर एक पिंजरे में डालकर रखा गया। उनके बाकी साथियों को बिना जीन ऊँट पर बैठाकर रखा गया था। इनके आगे सिखों के सिर भूसे से भरकर नेजों और बांसों पर टंगे हुए थे। इन सबको बादशाह फर्रुखसियर के आगे पेश किया गया। फर्रुखसियर ने बंदा और उनके तेईस साथियों को मीर आतिश इब्राहिमुद्दीन खां के हाथों सौंप दिया और मीर आतिश ने उन्हें त्रिपोलिया जेल में कैद कर दिया। बंदा के बाकी साथियों को दिल्ली के कोतवाल सरबराह खां के हवाले कर दिया गया। पाँच मार्च 1716 को सजा का ऐलान हुआ। सजा थी सर कलम किया जाना। चबूतरे पर एक एक आदमी को ले जाकर एक ही सवाल पूछा जाता, क्या तुम इस्लाम कबूल करते हो? हर सिर नाम हिलता और धड़ से जुदा हो जाता। सात दिनों तक चले इस कत्लेआम से कोतवाल सरबराह खां जब थक गया तो उसने सजा पर रोक लगा दी। उसने फर्रुख सियर से कहा कि मसले को ज़रा ठहरने दिया जाए, कुछ दिन जुल्म सहेंगे तो होश आएगा और इस्लाम कबूल कर लेंगे। तीन महीने तक बंदा बहादुर सिंह को काल कोठरी में रखा गया। सवाल का जवाब तब भी ना ही था। अंत में 9 जून 1716 को बंदा बहादुर की भी मौत का हुक्म जारी कर दिया गया। सजा से पहले एक आखिरी उपाय किया गया। बंदा को अच्छे कपड़े पहनाकर कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की दरगाह पर ले जाया गया और दरगाह के चारों ओर घुमाया गया। वहाँ पर कोतवाल ने पूछा, आखिरी बार पूछ रहा हूँ, मौत या इस्लाम? बंदा अपने जवाब पर अड़े थे। कोतवाल को सूझी तो वो उनके चार साल के बेटे अजय सिंह को सामने ले आया। बेटे की गर्दन पर तलवार रख बंदा से फिर वही सवाल दोहराया गया। बंदा की गर्दन इनकार में पूरी घूमी भी नहीं कि जल्लाद ने अजय का सिर कलम कर दिया। इसके बाद उसने शव से बच्चे का कलेजा निकाला और बंदा सिंह के मुँह में ठूस दिया।
बंदा तब भी डिगे नहीं, उन्होंने मौत चुनी। इसके बाद जल्लाद ने खंजर से उनकी दोनों आंखें फोड़ दी, गर्म सलाखों से उनके शरीर को दागा गया। मौत से पहले जितनी यातनाएं संभव थीं दी गईं। उनके शरीर से मांस नोचा गया और अंत में शरीर के टुकड़े टुकड़े काट कर अलग कर दिए गए। बंदा सिंह बहादुर की मौत के दो साल बाद मराठाओं ने फर्रुखसियर को जंग में हरा दिया। मुगल साम्राज्य इसके बाद जहां ढलता चला गया, वहीं Maharaja Ranjeet Singh ने काबुल, श्रीनगर और लाहौर पर कब्जा कर उत्तर में एक विशाल सिख साम्राज्य बनाया। आज मैं आपको बताते चले, तारीख के इस एपिसोड के साझेदार हैं KuKu Fm app, जो लाए हैं Lallantop के दर्शकों के लिए खास ऑफर। KuKu Fm app का Premium सब्सक्रिप्शन लेने वाले पहले ढाई सौ लोगों को मिलेगा पचास फीसद का डिस्काउंट। इसके लिए आपको यूज़ करना है LT50 code. KuKu F M app Bharat में पॉडकास्टिंग के सबसे बड़े प्लेटफॉर्म्स में से एक है, जिस पर एक हज़ार घंटे से भी ज़्यादा का कंटेंट मौजूद है। साथ ही इस ऐप पर आपको मिलेंगी जाने माने वर्ल्ड लीडर्स की जीवनियाँ, आत्मकथाएं, ढेरों उपन्यास और कई तरह की ऑडियो बुक्स। याद रखिए, LT50 code सिर्फ पहले ढाई सौ Premium सब्सक्रिप्शंस पर ही मिल जाएगा। बाकी जानकारी के लिए आप डिस्क्रिप्शन में दिया लिंक देख सकते हैं। तारीख के इस एपिसोड को लिखा था हमारे साथी कमल ने और कैमरे पर इसे रिकॉर्ड किया था हमारे दोस्त बाल मुकुंद ने।